हेलो विएर्स उरकन में चलें तो आप देख रहे हैं जे जे बीएस स्मार्ट फैशन टेलर ट्यूब तो चली मैं आज आज आपको बहुती इजी ली बॉल्स्टर फिलो कवर बनाना दिखाऊंगी तो चली शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैंने इसको मेजर्मेंटर करके कटिंग कर लिया है मैं आपको वही दिखा रहे हूं तो मैंने अपना फिलो कवर जो है उसको मैंने मेजर्मेंटर किया है उस हिसाब से यहां से यहां तक ले रहे हैं थार्टी एन हाफ इंच और यहां हाट में ले लेंगे 36 एंद 1.5 इंच तो देख सकते हैं यहां पर हम इस तरह से हम एक संदॉल एक प्लेट्स डाल देंगे इस तरह से देख सकते हमने इहां पर जोटल हम प्लेट्स कर देंगे भिल्कुल ऐसे ठीक है इसे भिया से नहीं हम रीके से भी प्लेटर प्लेट्स ल southeast İyiいた दिखांते सके हां जिgए तो डीख सकते हैं हमने यहां पर प्रेट्स डाल दिया है दोनों तरब से ठीक है अब हम सबसे तेले क्या करेंगी इसको इस तरह से हाथ कर देंगे हो गया है हाथ फिर इसको एक और फोल्ड करेंगे ठीक है तो यह हो गया टू फोल्ड तो यह हो गया आपका टू फोल्ड अब हम क्या करेंगी इसको मेजर मेंटर करेंगे तो कितना आ रहा है यहाँ पर फोड इंच अब फोल्ड को भी हम डिवड करेंगे आप कितना आ तो इस तरह से हमें क्या है कि इस पीलो के रांट साइट को मेंजर मेंटर करना है मैंने बहुत ही इज़ी ली दिखा है आपको समझने में कोई तकलीफ हो दीख सकते तो चलिए आप मैं कप्रें करें की लिया के हैं तो क्लॉथ हमने ले लिया है ऐसको 1 फोल्ड करेंगे लिए रफी क्लॉथ हमने लिए लlara एक और थोड करिश कर दिया है तो हो गया तो अब हब हमें क्या करना है टू इंच टू पॉइंच है टू पॉइंच हमें लेना है इतना असे लेखे इसको क्या करना है राउंड कर देना है इस में इस तरह से आपको कहाएने टोटल शेप देना है इसमें हो गया है अब हम इसको टोटल शेप देदेंगे हो गया है एकदम राउंड आप हमें इसको कटिंग कर लेना होगा तो देखें यह हो गया है एकदम राउंड ठीक है आप चाहें तो यहां से आप थोड़ा सा कटिंग कर सकते हैं जब कि थोड़ा सा उपर से अब हे अब को दिखाते हैं देख से एकदम राउंड ए कि इस तरह से उसको उल्टा करके इस तरह से यहां से टोटल एकदम नीचे तक तक कि तो देख सकते हैं हमने दोनों सेट को इस तरह से पकर लिया है और एक दूम हमने बीच में यहाँ पर आए तो यहाँ पर हमें एक मार्जिन लागा लेना हो ठीक है बीच में आपको तरीब 5 इंच तक गैपिंग रखना होगा सबसे पहला है हमें 5 इंच का हाफ करना होगा तो उसके मार्क किया है यहाँ पर क्या करना किरना है यहां पर इक मार्दिन लगना और 5 आइए टे और इड़ी अशे हैं और इस लाइब अल्य भी जाजाव के लागना और यहां चekल हो parchment यहां से यहां तक हम बिल्कुर शिलाई नहीं लगाएंगे 5 इंच तर फिर यहां से सिलाई को स्टार्ट करेंगे यहां पे लॉप करके एकड़म एन तक सिलाई करेंगे और यह जो ज़ता वो इस तरह से ओपन रहेगा ताकर हम इस पर कॉट्वन डाल सकें तो चलिए मैं आप हम कर देने क्या करेंगे इसके यहां से इस जगा पे हम इसको इस तरह से ऐसे उल्टा करके दाखेंगे ठीक है और बिल्कुल ऐसे ऐसे पकड़ते हुए हम जो है टूटल राउंड को जो है इस प्लेट के साथ स्टीचिंग कर लेंगे फिर यह कुछ ऐसे दिखेंगे तो क्या करेंगे इसके बीच में से यहां पर जो हमने जो ऊपिन सेड रखा है इसको आपको पलटके दिखाती है अ ठूपन मेह स्टीचिंगे और कर ले से पक्डिदे प्लीचिंगे और कार diff Gud यह सु 누 DAVID M そう यह समय स्टीचिंगे नीचिंगे लिवग लग आम वह कड़े और र सुमर लेगा है ऑbayगए त्वेतार आपक़् अपरमाइ देख सकते हैं हमारे पीलो कवर जो है घंबन के तयार हो गया है इसको इसने कॉटन रख के दिखाते हैं आपको तेख सकते हैं यह पीलो है इसको भी हम काट के ऑपरेशन करके इसके में से कॉटन निकल लेंगे इतना हमने काटिं कर दिया है अब हम इसको साइट में रखेंगी और यह पीलो ले लेंगे और इसमें सारे कोटन जो है वह हम टाल देंगे हमने कोटन जो है अंदर डाल दिया है अब हमें एक सुई भागा ले लेंगी देख सकते हैं अब हम इसके मात्रम स्वेच यहां फिस्पिल स्पीचिंग कर देंगे बिलकुल दिखिए शीलाई के उनुसरा यहां पर इसके मात्रम स्पीचिंग है उस हिसाब से हम इसको परेंगे लिखिए हमने जो यहां पर यह जो यहां पर अंदर की तरफ जो प्लोथ राखा है वो एक दू इसके हिसाब से राखा है ठीक है तर लिए आपको दिखाते हूं यह हमने दे दिया है लास्ट सिलाई आप उसका टोटल लूप दिखाते हूं एक मिनिट यह हमने कटिंग कर दिया है आपको दिखाते हूं सब्सक्राइब के लिए लुड़े लाखा है अगर आप लूप अग्छा लगे तो प्लिस मेरे चैल्ला को सब्सक्राइब कर दियगा और मेरे इस वीडियो को पे लाइक और कमेंट करना मत भूलेगा तर थैंस पो लूचिन दिखाते हैं प्लिस इस वीडियो प्रमेरे भी झाल बो बो वाई